लो गाईज विल्कम बैक टू अनादेर वीडियो तो दोस्तों यहां पर पता ही आप लोगों को आर्टी का जो सेकंड राउंड है वो लगने वाला था मैंने पिछली वीडियो में भी बताये था बट यहां पर फाइनल जो अपिसियल वेबसाइट की उपर आज ही जो है अप चैनल पर पहली बार आयो ते चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन पर फ्रेस करके अल बटिंग के उपर क्लिक कर लेना है इससे क्या होगा कि इस तरह की अपडेट हमारे आपको मिलती रहेगी दोस्तों इसके साथ मेरा एक व्लोग चैनल भी जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिशन में दी है उसको भी जाकर सब्सक्राइब कर लेना है क्योंकि वहाँ पर में बहुत अच्छा जै ट्रेवलिंग लॉक्स कॉमेडिव लॉक्स आप लोग विले राता रहता हूँ सो फाइनली दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो आरटी की ओपिसील वेबसाइट है इसके उपर जो है यहाँ पर न्यू नोटी जो है आज को ए सेकंड रावूंड के बारे में और यहाँ पर बताया गया है कि देखे पहला जो पॉइंट में सभी पॉइंट जो है आपक तिल बालकान चा पालकान नी प्रवेश गेन्याची मुदत दिनांका 91 में 2022 ते 27 में 2022 अशी आहे मतलब की जो फस रावंड लग चुका था और उसके बाद जो वेटिंग लिस में जो स्टूडन ते वो जो अब भी मतलब की आप यहाँ नीचे दिया हुआ है रावंड कब ल मतलब की यहाँ पर बता जा रहा है कि सभी जिलो में जो है जो पुने जिला है वो छोड़ के जो है जो वेटिंग लिस में ते उनको जो है यहाँ पर आज 19 में मतलब की आज जो है दोफ़़के बाद, मतलब तीन बजे के बाद, जो है, येशे मेस आपर मिल जाएगा, जिसका भी नंबर मतलब की लगा है, या पर लोटरी में जो सेलेक्ट हुए है, स्टूडेंट, उनको जो है फॉअंब जो भरते समय जो आपर नंबर दिया है, उन्होंने मतलब कि सेकंड राउंड जो है वो आज डिकलेर होने आला दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को समझ गया होगा ठीके निचे का टोपिक देखे प्रतिक्षा यादितिल प्रवेश पात्र बालकान चा पालकान ना अर्जा करताना नोंदो लेला मोबाइल वर मतलब कि दोस्तों यहाँ पर क्या होता है कि किसी समय जो है टेकनिकल इशू के वज़े से सभी को इसे में से आपर नहीं मिल पाते तो आप लोगों को क्या करना है 19 में के मतलब दोपर 3 बजे के बाद आपको क्या करना है सिधा आर्टी पोटल पर जाना है या पर लिंक देके यह पर मैं दे दूँगा आपको वीडियो के डिस्कुशन में वहाँ लिंक पर जाना है आपको और वहाँ पर एक आर्जाची स्थिति मतलब कि मरेठे में वहाँ पर नाम है और वहाँ पर क्या है आपके फॉर्म के हुआ है उन्होंने एक इसरी पासवर्ड दिया होगा यह फिर फॉर्म बरते समय आपको एक मैसेज भी मिल जाता है उसमें भी इसरी पासवर्ड आया रहता है तो वह भी लॉग इन करके वैं आप मतलब की यह वेबसाइट के उपर आप लोग इन करके चेक कर सकते कि अभी प्रतिक्षा यदिति लोटरी लाग ले लिया पालका नहीं लेटर ची प्रिंट कार्ड ने साथ या रेटी फोटल वर जाउन ऑनलाइन एप्लिकेशन या टैब वर क्लिक करावे और अगर नमबर आप मतलब आपको मैसेज आ जाता है लोटरी कि मतलब लोटरी आपके बच्चे को सिलेक्ट हो गया है तो आपको इसमें समिश मिल गया है तो आपको सिंपल क्या गरना है फिल्स से लौगें की उपर जाना है और वहाँ पर अप्लिकेशन जो टैब है ऑंलाइन अप्लिकेशन उसके उपर जाना है मतलब कि Log In करना है और से जाकर जो है डुक्मेंट विरिफाई करके लाना है और स्कुल में वह सब्मिट कर देना है इस तरह के कुछ information वह आप पर अलोटमेंट लेटर पर उपर हो थे हैं वह आपको डाउनलोड कर लेना होता है यह यह website के उपर जाकर आपको वह allotment letter यहाँ पर download कर लेना होता है और download करने के बाद क्या होता है कि वह allotment letter जो भी आपने application form भरते समझे जो documents है और इनल वह सभी documents लेकर आपको पंचाच सिमिती में verify करने के लिए जाना है और वह भी 19 में से 27 में के बीच में ही और verify करके लाकर मतलब आप स्कूल का नाम अलोट्मेंट में तो रेटर में या जोग्मिंट करने के बाद यवा पर जमा कर देना है और इसके बाद आपका बच्चे का वहाँ पर होजाता है मतलब बच्छेन अया हो जाएगा दो आधर 22 के लिए सो दोस्तों यहां पर कुछ इस तरह से आपको जो ही सारी प्रोसेस यहां पर कर लेना है फिर भी अगर आपको कोई डाउट्स कंफिशन होता है तो आप कमेंट करके आवश्य बताइए आज का वीडियो कैसा लगा अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना ना बूले क्योंकि उनको भी यहां पर पता चलना चाहिए कि जो सेकंड डाउन जो है वो यहां पर लग चुका है ठीक है तो चले फिर मिलेंगा इसे ही अपडेट के साथ नेक्स ट हिस मिलेंगा है।